जो अंडर्वेट हैं, उनका लाइपोजेनेसिस होता है उनके वो जो फैट खाते हैं, जो कार्बोहाइटरेट लेते हैं, मीठा खाते हैं जो भी खाते हैं, वो उनके शरीर में उर्जा की रूप में, फैट की रूप में, मसल्स की रूप में कार्बोहट्रेट लेते हैं, तो वो उर्जा की रूप में उनके अंदर रूपहंतरित हो जाता है, अब हम अभ्यास कर रहे हैं, वेट कम करने वाले, तो जो अंडर वेट ह पढ़ाएगा जो ओरवेट है उनको लाइपोलाइसिस होगा तो यह दो शब्द है लाइपोलाइसिस और लाइपोजेनेसिस मतलब एक कीश से दो निशाना लगा रहे हैं आप वो कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी के अंदर तो एक है लाइपोजेनेसिस अंडरवेट वालों के अर्वेट वालों के लाइपोलाइसिस, लंबे-लंबे शौास, हम ये एक-दो बार नहीं कराते हैं, ये दस बार से सुरू करके, और हम 50-50-100-100 बार करवा देते हैं, और इसके 3-4-5-डाराउड तक करवा देते हैं, और इस्के हम देखते हैं और फाते हैं, कि एक महिने में, आप 10 से 15 किलो वेट कम कर सकते हैं जब हमने एक आरिक्रम शुरू किया था तब ये जो बाईंतरफ कंडिडेट देख रहे हैं डॉक्टर अनुराग वार्षने जी से ले करके वेदप्रिया जी से ले करके और उज्वला जी से ले करके हमारे पुझे स्वामी आत्मदेव जी क को भी हमने बाद में इसमें संविलित कर लिया था वो भी तगड़े हो गए थी तिर्यक्ताडासन फिर त्रिकोनासन ऐसे ये एके का भ्यास 25-25-25-25-100-100 बार तक करवाते हैं इससे हाथों में पैरों में पेट में पीठ में कमर में अलग अलग जगह जो वजन बढ़ा आज में आखशी को तो नहीं करना चाहिए उनका वजन और कम हो जाएगा ना इनका और कम नहीं होगा ऐसे मेरा कम होता अब तक तो मैं रसातल में पहुंचाना जोजा था तो देखो रहे आप लोग मोटे मोटो तुम लोग आराम करते रहता हु तूम्हा लगा रहता हूँ देखो मेरा वेट जब मैंने शुरू किया था इडिया टीवी पर तब भी 67 था अभी भी 66.4 है कर लेगी अभी जब आएगा आजा आजा तो ये जो है वेट जो है ये मेरा कोई भी देख सकता है मैं इसलिए बोल रहा हूं कि योग करने से 66.4 मैंने अपना वेट 66-67 यदि मैं एक दो किलो उपर नीचे बोलो तो 66-68 के बीच में मैंने कंट्रोल किया हूआ है और 67 मेरा पहले ही दिन था तो इसलिए मैं कहता हूं जब मैंने पिछले 30 सालों से इसको पूरा मेंटीन किया हूआ है तो कोई भी ऐसा कर सकता है लेकिन ये कित मताश सो बार करेंगे तो लोकल फैट किसी का यहात रड़ बैट किसी के कुले चार बत्राफ ऐसे लटका चितकी चलते समझ में आता कि आदमी है कि ओरत है कि फुटबूल है कि भुबूल है तो यह ऐसे दो फिरिये तीसरा त्रिकोन आसन करो सब इसको पचीस-पचीस बार करके सो बार करा देते चावर रोंड कर लिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यार भर तेरह चोद पंद्र है 16 17 18 19 20 21 22 23 12 25 ऐसे जितने भी मोटे मोटे भाई भैन है को रे देश के मैं सबसे कहूंगा कि एक एक अभ्यास 25 बार से सुरू करें 25 25 करके 4 राउंड कर लिए 100 बार हो जाएगा फिर कोई मोटा मोटी नहीं बच पाएगा मोटापे से भी पी, मोटापे से सूगर, मोटापे की कांड थायरेड हाट की प्रोब्लम सरीर में गांठे, फिरुन में कैंसर मोटापे से घुटों में दर्द, कमर में दर्द मोटापे की कांड से कैंसर कितने कंप्लिकेशन्स है इसके स्वामी जी मिनाक्षी मोटे लोगों को धर्ती का बोज बुलाती है लोगों को इस उनको तो महान हो मोट अपन दूर करने के लिए जितने भी मोटे भाई भाई भेने सुन लोगों को अप महान है आप तो नर्कि रूप मे नारायन है आप बुरे नहीं है बिल्कुल सही बात है लगी लगे लगे शास्थ दश भीश वार से ले करके तो इससे आगे का पीछे का यह बजन बढ़ा हुआ तो इस ओर मोटे मोटे यसे वो चले तो वो चाले दे धर्ती हाले थी कृच्व उसको उसको जाना जारी और घरनाट्रक में बोलते हैं धुमा धुमगी और टमिनाड़ु में नहीं हो जाता है गुंड़ागुंडी तो जो जाना जारी डुमा धुमे गुंड़ा गुंडी ie एक-खोटी है क्युता वर्णी मोटी हों थे ये मैं ज़्यादा बार इसलिए करके बता रहा हूँ अच्छा स्वामी जी पचीस पचीस बार करके स्वामी जी एक बहुत दिल्चस्प सवाल आया एक नितिन बंसल साब है वो ये पूछ रहे हैं फेस्बुक पर आपसे कि वजन ज्यादा नहीं है लेकिन पेट निकला आया हाँ तो पेट ही तो कम कर रहे हैं अभी अभी जो कर रहे थे पाद हस्तासन खड़े होके यह जो कर रहे हैं तिल्यक ताड़ा संत्रिकोना संकोना संपाद हस्तासन अभी जो कर रहे हैं यह सबसे ज्यादा वेट जो पेट पर ही बढ़ता वही पर अटेक करता है और ऐसे 25-50 पास बार आगे पीछे ऐसे वेट भी कम होगा साथ साथ सिक्स पैक तयार हो जाएंगे